हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो गाइज आज की वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि date of birth limit cross का जो है काम स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, और ऑल स्टेट का जो है काम स्टार्ट हो चुका है। अगर आप लोगों को काम करवाना है अर्जेंट में तो गाइज आप लोग ये वीडियो देख लें। अगर अर्जेंट में नहीं कराना है तो भी ये वीडियो देख लें, ताकि अगर आप लोगों को अर्जेंट पड़ता है तो आप लोग डॉक्यूमेंट अपना क्या-क्या सेंड करना है, क्या-क्या कैसे आप लोगों को जो है डॉक्यूमेंट हमारे पास भेजना है, ठीक है। तो मैं इस वीडियो में पूरा डिटेल से आप लोग को बताने वाला हूँ date of birth limit cross के लिए, ठीक है। वो चाहे यूपी हो या बिहार हो, ठीक है, या आ, किसी भी स्टेट का हो, जो है अभी काम जो है सारा स्टार्ट हो चुका है। जिसको भी डाटा लगवाना होगा वो जो है सैटरडे के दिन जो है सैटरडे या संडे के दिन डाटा लगता है, आप लोग डॉक्यूमेंट वगैरह भेज सकते हैं गाइस, ठीक है। ऑल स्टेट का काम स्टार्ट हो गया LIMIT CROSS का, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट आप लोग को भेजना पड़ेगा और किस डॉक्यूमेंट्स जो है अगर आपका LIMIT CROSS हो गया है तो होगा, उसके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए, तो यही मैं आप लोग को बताने वाला हूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ठीक है, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करता रहूँ, ठीक है, और उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोगों को उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे, ताकि जो भी प्रोसेस मैं बताता रहूँ आप लोग उसको कंटिन्यू देखते रहो, ठीक है। तो वीडियो देखने से ही बहुत सारे लोगों का हेल्प हो रहा है और आप लोगों का भी हो जाएगा, घबराना नहीं है। देखो, date of birth अगर अपडेट नहीं हो रहा है, अगर आप 10 से 15 बार जाके रीजनल ऑफिस आ चुके हैं, ठीक है, तभी भी आपका जो है date of birth update नहीं हो रहा है। और बहुत सारे लोगों के जो है मोबाइल पे जो है LIMIT CROSS update का मैसेज आ जा रहा है, लेकिन जो है अपडेट जब चेक करते हैं तो उसमें पुराना वाला ही शो होता है गाइस, ठीक है। तो आप लोग के साथ ही नहीं ऐसा हो रहा है, बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। तो वो थोड़ा सा सर्वर मिस्टेक की वजह से गलती से मैसेज चला जा रहा है, लेकिन उसमें जो है मैसेज में ही लिखा आता है कि आप बहत्तर घंटे बाद जो है अपना Aadhar Card डाउनलोड कर सकते हैं। तो बहत्तर घंटे के बाद क्या, बहुत सारे लोग एक हफ्ते बाद भी चेक करते हैं तो उनका पुराना वाला ही शो होता है। तो ये प्रॉब्लम है, इसका अगर आता है कोई भी तो इसका सोल्यूशन नहीं है, तब तक आप कंप्लेन नहीं करते हो तब तक, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे जो है date of birth डायरेक्ट हम लोग काम करा रहे हैं भाई, फास्ट काम करा रहे हैं। अगर आप लोगों को डाटा लगवाना होगा तो आप लोग को क्या-क्या डॉक्यूमेंट भेजना है, ठीक है, ये मैं आप लोग को बता देता हूँ। देखो, बर्थ सर्टिफिकेट या मार्कशीट, अगर ये दोनों आपके पास डॉक्यूमेंट है तो भी आप लोगों का हो जाएगा, ठीक है, date of birth limit cross. उसके लिए आपको क्या करना है, इनरोलमेंट सेंटर पे जाना है। जैसे कि ज़रूरी नहीं है कि आप लोग रीजनल ऑफिस पे ही जाओ जहाँ आधार सेंटर है बड़ा, ठीक है। आपको किसी भी यूडीआई के इनरोलमेंट सेंटर पर जाना है, वहाँ पे एक डेमोग्राफिक अपडेट करवा लेना है, ठीक है। बर्थ सर्टिफिकेट से कराते हैं तो उसमें जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को भर के एक्सटेंशन फाइल में अपलोड करा के एक डेमोग्राफिक, ठीक है, फुल डेमोग्राफिक करा के आप लोग को भेजना है। उसमें बायोमेट्रिक वगैरह ऐड नहीं करना, ठीक है। वो हो गया बर्थ सर्टिफिकेट। जब बर्थ सर्टिफिकेट हो जाएगा और जो आप आधार सेंटर से पर्ची निकलवाए हैं वो, और अपना Aadhar Card आगे पीछे का दोनों, ठीक है, और जो है उसको पीडीएफ में बना लेना है, ठीक है। Aadhaar card, self declaration form, birth certificate और आधार से जो पर्ची निकला है डेमोग्राफिक वो, ठीक है। और ये डॉक्यूमेंट आपको एक पीडीएफ में बना लेना है। अगर आपके पास जो है पुराना भी आधार का पर्ची है, जैसे तीन महीना अभी तक नहीं हुआ है, तो उससे भी आप लोगों का काम हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को भी सेम सेम वैसी पीडीएफ बना के देना है, ठीक है। तो आप लोग एकदम क्लियर होना चाहिए पीडीएफ में। और आपको अब मेरे WhatsApp पे जो है नीचे इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में जो है आपको WhatsApp नंबर मिल जाएगा, उसी पे अपना डॉक्यूमेंट, अपना नाम और किस स्टेट से हैं वो भेज सकते हैं अगर कराना है तो। और पेमेंट जो है गाइस, जो है आप लोगों को थोड़ा सा हाई पेमेंट है अगर अर्जेंट वालों के लिए, ठीक है, तो आप लोग को वो पे आउट करना पड़ेगा, ठीक है। और नहीं तो अगर आप लोग को मेरे पास आके अपना डॉक्यूमेंट जमा करना है तो भी आ सकते हैं। आप लोग WhatsApp कीजिए, मैं आप लोग को अपना एड्रेस वगैरह दे दूंगा, आप लोग मिल के अपना काम करा सकते हो, ठीक है। और दूसरी बात जो है, नेम के लिए अगर नेम अगर LIMIT CROSS होगा आपका तो उसमें भी आपका जो है पासपोर्ट, वोटर आईडी कार्ड, ठीक है, पैन कार्ड, कोई भी मतलब डॉक्यूमेंट हो, उससे आप लोगों को फुल डेमोग्राफिक अपडेट करवाना है। और जैसे जो भी डॉक्यूमेंट उसमें लगाएंगे वो डॉक्यूमेंट इनरोलमेंट स्लिप जो आधार पर्ची निकलता है उसको ही इनरोलमेंट स्लिप बोलते हैं वो, और Aadhar Card का पीडीएफ बना के आप लोग को भेजना है। और जेंडर का जो है, अगर जेंडर कराना होगा तो मार्कशीट या बर्थ सर्टिफिकेट से उसको भी अपडेट करा के डेमोग्राफिक उसको भी भेजना है आपको हमारे पास, ठीक है। तो ऐसा ही डॉक्यूमेंट भेजना है अर्जेंट वालों लोग के लिए मैं ये बताया हूँ। अगर जिसको भी जैसे मान लीजिए किसी के पास पैसा नहीं है अपडेट कराने के लिए, तो वो जो है आप रीजनल ऑफिस पे को विजिट करके अपना date of birth का काम करा सकते हैं। थोड़ा सा टाइम लगता है। आपका ज़रूरी है कि ये नहीं ज़रूरी है कि आपका जैसे नब्बे दिन में ही हो, आपका एक हफ्ते में भी हो सकता है, पंद्रह दिन में भी हो सकता है, नब्बे दिन में भी हो सकता है। तो इसका टाइम दिया गया है ईमेल से नब्बे दिनों का, ठीक है। अगर आप रीजनल ऑफिस वेट करते हो तो वहाँ नब्बे दिनों का टाइम दिया जाता है, तो उतना दिन तक आप वेट करके देख सकते हो अगर आपके पास टाइम है। तो आप लोगों को ज़्यादा अर्जेंट है तो आप लोग हमसे करा सकते हो। आप लोग का फास्ट काम हो रहा है भाई, सात से दस दिनों के अंदर में जो है आप लोग का date of birth जो है अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो फुल प्रोसेस ये है, जिसको भी अपडेट कराना है आप लोग डॉक्यूमेंट भेज सकते हो, ठीक है, तभी आप लोगों का डाटा लगेगा, नहीं तो नहीं लग पाएगा, ठीक है। और ईमेल वाला जो है, ईमेल वाला प्रोसेस मैंने काफ़ी वीडियो में बताया है। अगर मेल वाला कराना है उसमें बिल्कुल आप लोग को एक एक रुपया भी नहीं देना पड़ेगा। जो भी डॉक्यूमेंट है, जो प्रक्रिया है वो आप लोग खुद कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए वो वीडियो आप लोग को देखना पड़ेगा। तो अगर वीडियो वो नहीं देखे हो तो जाके देख लो, ठीक है। और उसमें आप लोग को ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए।
ठीक है। ओरिजिनल बर्थ सर्टिफिकेट नहीं होगा तो भाई UPDATE नहीं होगा, ये जान लीजिए। और बहुत सारे लोगों का ये भी प्रॉब्लम हो जाएगा कि पहले दूसरे बर्थ सर्टिफिकेट से कराए थे, फिर दूसरा बार जो है UPDATE कराने के लिए दूसरे बर्थ सर्टिफिकेट से करा लेते हैं, तो उनका मेल में रिप्लाई आता है कि पहले पहले वाले बर्थ सर्टिफिकेट को कैंसिल कराओ, उसके बाद से इसको ऐड करा के UPDATE करा पाएंगे। तो ऐसी गलती मत करना, नहीं तो आप लोगों को नगर पालिका या आप ब्लॉक प्रमुख से जहाँ से भी बनवाए होंगे अपना जन्म प्रमाण पत्र, वहाँ पे आपको दौड़ना पड़ सकता है भाई, ठीक है। तो आप लोग को परेशान नहीं होना है। अगर आप चाहते हैं कि घर बैठे ही आपका date of birth limit cross update हो जाए, तो जो मैंने डॉक्यूमेंट बताया है वो आप लोग को डॉक्यूमेंट भेजना है और आप लोग का काम हो जाएगा गाइस, ठीक है।